दोस्तों वेलकम इस शौट वीडियो में अगर आप नहीं जानते के म्यूविंग क्या है तो वीडियो को एंट तक लाजमी देखें तो देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें आज हमारा टॉपिक है कि हार्ड मियू और सॉफ्ट मियू में क्या डिफ्रेंस है इस शॉट टॉपिक में अकोर्डिंग तो डॉक्तर म्यू, म्यूविंग की तीन काइंड़ है नंबर वन, सॉफ्ट म्यू, यह एक बेसिक म्यूविंग टेकनीक है है जिसमें जुबान को पैलेट से टच करना है डॉक्टर म्यू के मताबिक आप इसे ओल टाइम कर सकते हो 24 आवर्स पर डे या इससे कम सॉफ्ट म्यू में जब जुबान को पैलेट से टच करते हो तो इस से फेस बोन्स लिफ्ट होती हैं जिसमें आपकी जॉलाइन और हंटर आइस प्रोमिनेंट होंगी आपके फेस पर जो एक्स्ट्रा फैट होती है यह उसको कम करके आपके फेस को अट्रैक्टिव स्लिम और फेशल स्मिट्री के अकॉर्डिंग डिवेल्प करेगी नॉमबर डू मीडि हम हार्ड म्यूविंग कहते हैं फॉर इक्जेंपल यह अपर टीथ हैं यह पैलेट है और यह टंग है और जब आप स्वालो या निगलने वाली पोजिशन बनाओगे तो जुबान एक्सपैंड होगी इस तरह यह मैक्जिला बोन को लिफ्ट करेगी इसमें आप मैक्जिला बोन पर लिटल बिट प्रैशर फिल करोगे तो आपका मुकमर स्कल लिफ्ट होगा और इस से आप हंटर आइस और जॉलाइन को प्रॉमिनेंट कर सकोगे यह सौफ्ट म्यूविंग से लिटल बिट हाड है और इसको निगलने वाले एक्शन के अकॉर्डिंग परफॉर्म कर करते हो हो फौर इक्जेम्पल जब आप स्ट्रेस करते हो या वील लिफ्ट करते हो या कुछ हाडर वर्ट करते हो तो अलोट आफ टैंशन आपके फेस और जَّbor एरिया पर हैपन होती है मगर अक्सर लोग जो एरिया में टैंशन फील करते हैं जो के एक अच्छा साइन नहीं है क्योंकि जब आप मेस्टर मसल को ज्यादा ड्वैल्प करोगे इस पर ज्यादा जोर दोगे तो आपको पेंट फील होगा और और वर्किंग से आपका ये मसल स्लिप भी हो सकता है दोस्तों मेरे सजेशन ये है कि आपने सॉफ्ट म्यूव आर लाइन पर मजीद फैट है और फैट को रिड्यूस करने के लिए आप मेरी ये वीडियो भी देख सकते हो वीडियो के लास्ट में आप मेरी ओने монव देख सकते हो जिसमें आपको ये बताया है कि कैसे आप अपने फेस और बोडियी को अट्रेक्टिव बना सकते हो हेर श उचना छोड़ दे के आप अगली हो अपनी स्किन को ग्लोइंग करने के लिए आप ये वीडियो भी देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में और वीडियो लिंक मिल जाएंगी ठैक्स फौर वाचिंग जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें